दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, 15 सितंबर श्राद्ध पक्ष की पितृपक्ष की पंचमी तिथि और गुरुवार का दिन। यदि आप अपनी मनोकामना को पूर्ण करना चाहते हैं और अपने पितरों का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं, इस श्राद्ध पक्ष में यदि आप अपने पितरों के निमित्त और अपने पितरों की आत्मा की शांति हेतु इस एक उपाय को करते हैं तो आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होगी। साथ ही आपके पूर्वजों का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होगा और भगवान शिव अपनी कृपा आप पर बनाएंगे। बहुत ही सरल सा उपाय है जो आपको पंचमी के दिन करना है। पंचमी की तिथि भगवान शिव को अति प्रिय होती है। पंचमी के दिन जो भी भक्त सच्चे मन से भगवान शिव का स्मरण करता है, बाबा भोले भंडारी उसकी हर मनोकामना को पूर्ण करते हैं। क्या करना है आपको? आपको यह उपाय प्रदोष काल में करना है। शाम के समय यह उपाय करना है। आपको एक पान का पत्ता चाहिए है। ध्यान रखें, पान का पत्ता खंडित नहीं होना चाहिए। कोमल पत्ता ले, हो सके तो डंडी वाला पत्ता ले, नहीं मिल पाता है तो जो भी पत्ता आपको मिलता है उससे भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। साथ में आपको पांच इलायची चाहिए। जी हाँ, पांच हरी इलायची आपको चाहिए हैं। पान का पत्ते पर पांचों इलायचियों को रखें आप और प्रदोष काल में भगवान शिव के मंदिर जाएं। जिस प्रकार आप भगवान शिव का पूजन करते हैं उसी प्रकार से पूजन करें, दीप जलाएं। उसके बाद अपनी मनोकामना को कहते हुए यह पान का पत्ता और पांच हरी इलायची भगवान के शिवलिंग के जो कटी वाला स्थान है, जिस पर माता पार्वती का हस्तकमल, जिस पर शिवलिंग विराजमान है, उस स्थान पर आपको यह पान का पत्ता और इलायची अर्पित कर देना है और भगवान शिव से अपनी मनोकामना को कहना है और पितरों की आत्मा की शांति हेतु प्रार्थना करना है। आपकी मनोकामना अवश्य ही पूर्ण होगी। साथ ही भगवान शिव आपके सारे कष्टों को हर लेंगे। Shree shivay namastubhayam. दर्शकों, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा। कमेंट बॉक्स में Shree shivay namastubhayam हर हर महादेव अवश्य लिखें। Shree shivay namastubhayam दर्शकों।